उत्तराखंड के अल्मोड़ा में सोमवार को यात्रियों से भरी एक बस खाई में गिर गई। कुमाऊं के कमिश्नर दीपक रावत के मुताबिक बस हादसे में 36 लोगों की मौत हुई है और 15 लोग घायल हुए हैं, जिन्हें हॉस्पिटल भेजा गया है। रावत के मुताबिक ये बस रामनगर जा रही थी, जो मारचूला में सल्ट के पास कोपी नाम की जगह पर गिरी है। अल्मोड़ा के सल्ट इलाके के एसडीएम संजय कुमार ने एक न्यूज़ में बताया है कि दुर्घटना के मुताबिक लोगों के शव निकाले जा रहे हैं। घायलों को उपचार के लिए अस्पताल भेज दिया गया है। उत्तराखंड के डीजीपी अभिनव कुमार ने समाचार एजेंसी से बात करते हुए कहा है कि ये एक गंभीर हादसा है और पौड़ी और अल्मोड़ा के आरटीओ को निलंबित कर दिया गया है। कुमाऊं के कमिश्नर ने पत्रकारों से कहा है कि चार लोगों के सिर में अधिक चोट लगी है, उनमें से तीन को एयरलिफ्ट करके ऋषिकेश एम्स भेज दिया गया है। एम्स में डॉक्टरों की एक टीम रामनगर आएगी। ऋषिकेश एम्स के पीआरओ संदीप सिंह ने बताया है कि वहाँ पर तीन घायलों को लाया गया है और एक अन्य के भी जल्दी पहुँचाने की उम्मीद है। हेलीकॉप्टर से गंभीर रूप से घायलों को एम्स ऋषिकेश और हल्द्वानी के सुशीला तिवारी हॉस्पिटल ले जाया गया है। उत्तराखंड के डीजीपी सांसद अजय भट्ट ने समाचार एजेंसी से बात करते हुए कहा है कि गंभीर रूप से घायल यात्रियों को एयरलिफ्ट करके ऋषिकेश एम्स ले जा रहा है और कुछ घायलों को काशीपुर और हल्द्वानी भेजा गया है और कुछ का इलाज रामनगर में ही हो रहा है। उन्होंने बताया कि घायलों के इलाज की सारी व्यवस्था सरकार ने की है और जरूरत पड़ने पर अन्य लोगों को भी एयरलिफ्ट कर लिया जाएगा। भट्ट ने कहा है कि आंतरिक हेलीकॉप्टर स्टैंड बाई पर रखे हुए हैं ताकि आपात स्थिति में उनका इस्तेमाल किया जा सके। उन्होंने कहा कि मेरी मुख्यमंत्री के साथ बात हुई है, सभी जनप्रतिनिधि घटनास्थल पर पहुँच चुके हैं। एनडीआरएफ और एसडीआरएफ की टीम मौके पर राहत और बचाव कार्य में जुट गई है। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री कार्यालय ने कहा है कि मुख्यमंत्री ने मारचूला अल्मोड़ा के हुई बस दुर्घटना की मजिस्ट्रेट जाँच हेतु आयुक्त कुमाऊं मंडल को निर्देश दिया है। साथ ही मुख्यमंत्री ने पौड़ी और अल्मोड़ा के संभावित क्षेत्र के आरटीओ प्रवक्ता को निलंबित कर दिया है। एसडीआरएफ के साथ ही एनडीआरएफ की टीम भी घटनास्थल पर पहुँच चुकी है। घटनास्थल पर रेस्क्यू और बचाव कार्य शुरू कर दिया गया है। पुष्कर सिंह धामी ने अपने एक पोस्ट पर लिखा है कि जनपद अल्मोड़ा के मारचूला में हुई दुर्भाग्यपूर्ण घटना में यात्रियों के हताहत होने के दुखद समाचार मिला है। जिला प्रशासन को तेजी के साथ राहत और बचाव अभियान चलाने के निर्देश दिए गए हैं। उत्तराखंड के सीएम ने लिखा है कि घटनास्थल पर स्थानीय प्रशासन और एसडीआरएफ की टीम घायलों को निकालकर उपचार करने के लिए नज़दीकी संस्थान केंद्र तक पहुँचा रही है। जरूरत पड़ने पर गंभीर रूप से घायल यात्रियों को एयरलिफ्ट करने के निर्देश भी दिए गए हैं। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने भी इस हादसे पर दुख जताते हुए लिखा है कि उत्तराखंड के अल्मोड़ा में हुई भीषण सड़क हादसे के बारे में जानकर दुख पहुँचा है। इस दुर्घटना के कई लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी है। मैं मृतकों के परिजनों के प्रति अपनी संवेदनाएँ प्रकट करता हूँ, साथ ही घायलों को शीघ्र स्वस्थ होने की कामना भी करता हूँ।
उत्तराखंड के सीएम पुष्कर धामी ने मृतकों के परिजनों और घायलों को सहायता राशि देने का ऐलान कर दिया है। मृतकों के परिजनों को चार लाख रुपए और घायलों को एक लाख रुपए की सहायता राशि प्रदान की जाएगी। आयुक्त कुमार मंडल को घटना की जांच के लिए निर्देश दिया गया है। केंद्र सरकार ने भी मुआवजे देने का ऐलान किया है। प्रधानमंत्री कार्यालय के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने घटना में हताहत प्रशासन राहत और बचाव के हर संभव प्रयास को करने के लिए कहा गया है। पीएमओ ने कहा है कि प्रधानमंत्री राहत कोष से मृतकों के परिजनों को दो दो लाख रुपए और घायलों को पचास हजार रुपए दिए जाएंगे। कांग्रेस नेता प्रियंका गांधी ने घायलों के प्रति शोक संवेदना व्यक्त की है। उन्होंने ट्विटर एक्स पर लिखा है कि अल्मोड़ा उत्तराखंड में यात्रियों से भरी बस खाई में गिरने से बड़ी संख्या में लोगों के हताहत होने का समाचार अत्यंत दुखद है। गढ़वाल मोटर्स यूनियन लिमिटेड ने हादसे में मरने वालों की एक सूची जारी करते हुए बस के बारे में पूरी जानकारी दी है। यूनियन ने दावा किया है कि दुर्घटनाग्रस्त बस का नंबर यूपी बारह पी ए जीरो जीरो इकसठ था, जिसमें सैंतीस यात्रियों के बैठने की व्यवस्था थी। उनका दावा है कि दुर्घटना के समय मौके पर ही 28 लोगों की मौत हुई है, जिसमें दो शवों की पहचान नहीं हो पा रही है, जबकि रामदत्त जोशी संयुक्त चिकित्सालय रामनगर में आठ लोगों की मौत हुई है, जिसमें एक महिला के शव की पहचान नहीं हो पाई है। यूनियन के मुताबिक रामनगर में इन आठ शवों का पोस्टमार्टम कर उन्हें परिजनों को सौंप दिया गया है। उधर हादसे को लेकर रामनगर के रामदत्त जोशी संयुक्त चिकित्सालय में पहुंचे बीजेपी सांसद अजय भट्ट का कुछ लोगों ने विरोध किया। सामाजिक कार्यकर्ता ललित संयुक्त संघर्ष समिति के संयोजक हैं। उन्होंने आरोप लगाया है कि घायलों को अगर समय पर इलाज मिल जाता तो बहुत सारे लोगों की जान बच जाती। ललित के अनुसार रामनगर हॉस्पिटल में पहुंचे भाजपा सांसद अजय भट्ट को जनता के आक्रोश का सामना करना पड़ा है। उनकी मांग है कि पहाड़ के सभी रूटों पर सरकारी बसें चलाने और रामनगर के सरकारी हॉस्पिटल को पीपीपी मोड से बाहर कर ट्रॉमा सेंटर में तब्दील किया जाए। उसके अलावा मृतकों के परिजनों को 20 लाख व घायलों को 10 लाख रुपए मुआवजे दिए जाएं। भारत में बस परिवहन का आम माध्यम है, खासकर छोटे कस्बों और जिला मुख्यालयों के बीच। हालांकि बस ऑपरेटर सुरक्षा के नियमों की अनदेखी करते हैं और क्षमता से अधिक यात्रियों को बस में भर लेते हैं और इसीलिए ये दुर्घटना के शिकार हो जाते हैं। भारत में हर साल लगभग एक लाख साठ हजार लोगों की सड़क हादसे में जान चली जाती है और ये संख्या दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है।